स्री अधिरंदन चोद्य जी सेर सर्वरप्रथम हमारे लोकसवा की स्पीकर हमारे अभिभावक आपको सबकी तरफ से अभाद प्रकट करता हूँ कि आप ये नए सदन में आज नया सुरुवात करने का पहल किये हैं और इसके साथ-साथ हमारी देश की हर नगड़िकों को गनेश चतूर्थी की बधाई भी देना चाते हैं और सत्तपक्स और विपक्स हम सब मिलकर देश को आगे ले जाएंगे देश की ताकत को और मजबूत करेंगे और बरहाएंगे आखो सहदादों की चलते खोन पसेना बहाने की चलते हमारे देश आजाद हुई थी और इसलिए सारे सदन की तरफ से उन सारे हमारे देश की अजादी लाने में जो अपना खोन पसीना बहाया मेहनत की दीन रात एक करते हुए देश को बिटीस हुकुमत से निकल के आजादी की रस्ति ले गए थे उन सब को भी नमन करता हूँ ये नए सदन से ये आप लोगों का ही बिरासत जो बिरासत की चलते पुराना संसद भी हमें देखने को मिला और ओही बिरासत को आगे ले चलते नया संसद में हम सब मिलकर काम करेंगे प्रियास करेंगे एही मनसा के साथ ये नया सदन में पाये रखे हैं मैं ये पहली बार इसके अंदर आते हैं किसी ने पुछा था कि एक बड़ चलो नया सदन को देख लिया करो मैंने का नहीं अगर जाना है तो सीधा सदन के अंदर ही जाएंगे और उसके बाद धीरे-धीरे सदन के हर कोने से पड़िचीत होंगे तो ये नया सदन की ये कलपना ये नहीं नहीं है सर हमारे पूर्बो लोगसभा की संग्षत स्रीमोती मीडा कुमार जी उन्होंने पहले ये मुद्दा उठाई थी उन्होंने ये भी कही थी कि हमारे जो भवन वो चुप से हुए रोते हैं साइलेंटली वीपिंग हमारे और एक महिला लोगसभा की अद्धक्सरही सुमित्य महाजन भी ये गुहार लगाते थी कि हमें नया एक संग्सत एक नया भवन की जोरत है क्योंकि बहुत सारे खामियाद धीरे धीरे निकल आते हैं अच्चा हुआ देर सबेर नया संग्सत हमें मिले हैं और इस सरकार जो आज सत्य पे है इही सरकार की इस पहल की चलते नया सदन बने हुए है तो इसमें हम ये सब का है ये ये कोई पार्टी के नहीं कोई बेक्टी के नहीं सब का है मैंने इसलिए ये पढ़ा इसमें लिख्खा है We the people of India ये नहीं लिख्खा गया कि ये हिंदू ये मुसलमान ये खिष्चान ये जैन अलाग अलाग किसी ने ये प्रस्ता पारित करते हैं समग्र मिलके We the people of India मतलब सारे देश की शारे भारत की सारे इंडिया की सारे इंदूस्तान की सम मिलके ये सपत लिए गये थे सेर हमारे आर्टिकल 395 आर्टिकल इसमें सामिल किये गये थे उसमें जब पहला आर्टिकल उसमें यह लिखा जाते हैं कि इंडिया इस भारत शाल भी यूनियान आफ स्टेट मतलब भारत और इंडिया के बीच कोई अंतर नहीं आए जो भारत होते है वो इंडिया है जो इंडिया होते है वो भारत है हम जबर्दस्ती किसी बहाने इसके अंदर दरार पाइदा करने की कोई कोशिश ना करे तो बेतर होगी क्योंकि कुछ कुछ जगा में यह आसंक पहला जाते है कि हमारे देश में हिन्दुतों की तो बात हम सुद्ध्य है लेकिन इसके सा streams दिए लिए जूगों रैंटों में चर्चा है मैं सब को संगान में यह लाणा चाते हैं क्योंकि मुद्दा अमारे देश के लिए कोना में क्योंकि हमें हमारी संग बीधान में यह ओफिश्यल जो लेंगवेज है यह 22 ओफिश्यल लेंगवेज है तो कोई दरार पैदा करने की कोई कोशिश ना होने ना होने से बेतर होगी यह मैं जोरूर आपसे मांग करता है सर्वर प्रतम और एक बात कहना चातना है सेर प्रधान मंत्री जी जी 20 और सुरुवात तो किये थे राष्ट्रपती जी की भासंद के साथ साथ पार्लामिन में नो कॉंपिडेंस उसके बाद जी 20 को तो हम देखे हर दिन देखते हैं आज सदन में भी देखे दोनों लोकसाओं में देखे सेंटल हॉल में भी देखे यहां भी देखते हैं प्रधान मंत्री जी कि हर भासं सुनते सुनते माल लीजी के हमारा जहन में सिमट गए हैं मैं इसलिए यह करना चाहते हैं अभी कि सेट देखिए यह सदन की गईमा की बात किया जाते हैं लेकिन कम से कम सरकार सरका कम स viene कि हमार ये सबन में इसब है लेकिन डेपूटी समड रिद्ध डेन्जादी के बाद संग विदारों नहीं हुनी की वाद पहली बार हमारा ये सब नभा इसद्ध लेकिन डेपूटी स्पीकर नभाएं क्यों ये हम सब को साथ आगर बोलने देंगे तो थे अब समय है वाज समाशनु दर यह तो सरी ही तो हमारा मांग उधर उधर भी ते इधर भी है इसलिए कभी-कभी हम थोरा जोर आवाज करते हैं हमारा आवाज रुखने के लिए पुरा अपने बना दिये सारे बहुत उजा कर दिया हमें कोई अगार बात वहां तक पहुंचने पाए सर मैं यह कहिना चाहते जो आरक्षन की बात हमारे पधानमंदी जी अभी-अभी कह है मैं यह कहना चाहते कि महिला आरक्षन 1989 में जब राजीब जी पधानमंदी थे तब स्थानी और निकाओं के चुनाओं में उन्होंने एक तिहाई आरक्षन महिलाओं के लिए सुनिश्चित किया था तत पस्चात कॉंग्रेस की सरकारों ने लगातार प्रयाश किया कि महिला आरक्षन का बील पास हो कानून बने लोक्सवा एबंद वृदान सबाव के लिए एक तिहाई अरक्षन के लिए राजीब जी की सरकार देखो प्रदानमंदी जी कही रहा थे कि व्यवार से पता चलेगा कौन कैसा बैभार करता है पदामंद्री की अपन्ट कर रहे हैं आप लोग पदामंद्री खुद आप लोग को सिखा तकी बैभार की अपनी हसियात के अनुषार उसको पास कराने की प्रयाश किया कभी राज्य सवा में पास होता था लोग सवा में नहीं होता था कभी लोग सवा में होता था राज्य सवा में गिर जाता था डक्टर मौनमौन सिंग की सरकार के वक जो ये बील आया वो आज तक जीबित है आज तक जीबित है राज्य सवा में पास हुआ है हमारी कल, हमारी CWC Congress का आध्या समीति की बैठक में, जो रेजुनिशन पास हुआ, प्रस्ता पारिच हुआ, उसमें ये मांग की गई है, ये जो आने बाले पीसेश है, उसमें महिला रक्षन की उस बिलको पास किया जाए, पारिच किया जाए, ये बहुत महत्त पुन्न है, अ आपको घ्यान है कि पूर्बो कंग्रेस अद्दक्षा, इसमारी सोनिया गंदी ने पत्र भी लिखा था, हमारे पदार मंती जी को, पत्र लिखा था, हम फीर से उसमां को इस पस्तव के जरिए दो राते हैं, अच्छा हुआ, सर, सर, बात तो बहुत कुछ आए, पदार मंती सब्सक्राइड, से पार्णि आपको यह सिंघल सदनवे सागत कर देऊं, तर देंगे जो कि अचंगारे था, यह सिंघल कि एंपयार लाषा, झाल डाइड़ाई जाई, लुछे, व्यद्टें, व्यद्टें, और इचंगे पंदा लिखें प्रुदिने सवाओे, बाते लु आजुन मेवा जी. दो चुझे फ्रक्शुली इंकरेक्ट कही है या तो वो विडो करे या तो आपने सदन के टेबल पर उसको रखवाना चाहिए एक महिला अरक्शन भी लोगसभा में पास हुआ था कभी पास नहीं हुआ और दो कि ये पील पुराना लोगसभा में लंपीत है ये पील दो यार चेहदा में ही लोगसभा नई लोगसभा को भीगपन के साथ ही ये पील निरस्त कर दिया गा है इनकी स्पष्टता मैं आप स्पष्टता करता हूं कि इसकी स्पष्टता उनसे मांगी जाए या तो रेकोर्ड से दूर किया जाए या तो वो उसके समर्धन्ने को दॉक्टिमेंट टेबल पर रखिए अर्दू मेगवाल जी अप जब आप अपी सथनुटरा ऐब अजिन साथ लॉ Вас दीहां कि अरबते सक्टून different κα। कि अरूवक जहां रहा नहेड के नोर्ड माओंवान भी और लुदोर सो CPA P लुद कॉद नहेड लुद है लावा देघ्टे कि अंपोर प्रइटे संया है लu दर कॉ agentsacts लुदर गो पर vector conserv效 नहीं who went on to become the first vice of India. Rajaji identified the Chola model, where the transfer of power from one king to another was sanctified and blazed by high ruler. The symbol used was the handover of Senghal or scripture from one king to his successor. A golden scripture was crafted by Bhumi Dhi Bangaru Chetty, a famous jeweler in the Madras presidency. The makers of the Senghal, Bhimudi, Etarajulu and Gumudi Sudhakar are living in Chennai. On August 14, 1947, the deputy high priest of Thiru Bhadu Thurai Adi Man, Nagasaram Pliyar, Rajaramthi Pillai and Oduvar, a person who sings devotional songs in Tamil temples, were flown to Dil capital from the then Madras presidency. The ceremony was conducted as per Tamil tradition and the Senghal was handed over to Nehru at his house. Okay. There is no new thing. There is no new thing. Sir, taking this place, it is the place to make this place. The city says, that there is no new thing, there is no new peace in our country, there is no new thing. Sir, I have a lot of trouble. I would say something, that I have to say something, this is the root, this is not built with bricks and mortar solely. प्रिवास्ता का प्रस्ना है, मान्या धिरंजन जी ने प्रिवास्ता का प्रस्ना है, जो कहा, वो factually incorrect है, कि पुराना बील अभी भी जिवीत है, मेरी सपस्ट जानकारी है कि पुराना बील लैप्स कर गया है, अधिरंजन जी ने जो कहा है, उसके समर्थन में, उनके पास कोई डॉक्यूमेंट है, तो टेबल पर रखने चाहिए, एक, या तो उन्होंने स्टेट् अभी नहीं हुआ है, मान्या ज्यक्सी ये दोनों चीजों को, मान्या, बैठिए ना, बैठिए ना, मैं आगे कहता हूं, मानी सर सब्श्द की आप तब करेurpose I, मुझे पुरा तो करेश्द activities, कल्यान जी, छिक जेपने प्रियाटों निग करेंगा बील पारित होता है अगर राज्य सभा उसको पारित नहीं करती है और रोपसभा का कारेकल समाथ होता है तो बील अपने आप लैप्स हो जाता है मैं मानता हूँ कि इस चीज को स्पश्टता करनी चाहिए और मान्य अध्यकजी अगर उनके पास अलग जान करिये तो सदन के टेबल पर रखनी चाहिए